Hey guys what's up. तो आज हम लोग बात करेंगे Cystoid Macular Edema के बारे में। तो सबसे पहली बात कि अगर इसका नाम में हमें समझ में आ रहा है कोई मैक्यूला में इडीमा होगा और सिस्ट के फॉर्म में होगा, ठीक है ना, तो ये हमें समझ में आता है कि सिस्ट, सिस्टिक फॉर्म में अगर मैक्यूला में कोई इडीमा हो जाए तो उसी को Cystoid Macular Edema कह देंगे, राइट। तो cystoid macular edema is the result of accumulation of fluid in the outer plexiform layer. सबसे पहली बात इसमें आउटर प्लेक्सीफॉर्म लेयर याद करना है। यहाँ पे कहाँ होता है fluid accumulate outer plexiform layer में रेटिना के, with formation of fluid filled like cystic changes, ठीक है ना। और ये fluid filled like cystic changes ये कर देगा, ठीक है, cystoid macular edema, right. Risk factor क्या है? रिस्क फैक्टर्स को याद करते हैं रन फॉर प्राइड मेमोनिक से। तो आर से रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा, you से यूवीआइटिस, एन से आपका नियासिन या निकोटिन, पी से आपका प्रोस्टाग्लैंडिन एनालॉग, are से रेटिनल वेन ऑक्लूजन, आई से आपका इरविन गैस सिंड्रोम जो कि कैटरेक्ट सर्जरी का पोस्ट ऑप कॉम्प्लिकेशन है, लेट पोस्ट ऑप कॉम्प्लिकेशन है, जिसमें vitreous touch cystoid macular edema आएगा, ठीक है ना। और इसके अलावा है आपका डायबिटिक रेटिनोपैथी और एपिनेफ्रिन इन एडल्ट्स, राइट। और इसके अलावा जो पैथोजेनेसिस इसकी होगी, पैथोजेनेसिस मेनली क्या होती है, नॉन प्रोलिफरेटिव डायबिटिक रेटिनोपैथी में क्या होता है, मैक्युलर एडिमा होगा, तो इन उसमें जो है इनर ब्लड रेटिनल बैरियर में लाइपोप्रोटीन, जो कि इनर ब्लड रेटिनल बैरियर कहाँ होता है, आउटर प्लेक्सीफॉर्म लेयर में होता है, राइट। तो वहाँ पे लाइपोप्रोटीन आया, लाइपोप्रोटीन आया तो हार्ड एक्सुडेट्स आएंगे, हार्ड एक्सुडेट्स आएंगे तो अपनी उसके अंदर वो एब्जॉर्ब कर लेंगे कुछ फ्लूइड्स, फ्लूइड्स एब्जॉर्ब किया तो सिस्टिक स्पेसेस बनाया, ठीक है ना। तो इसी से क्या होगा, cystoid macular edema, right. Clinical features क्या है, क्लिनिकल फीचर है loss of central vision, central vision का लॉस होगा, मेटामॉर्फोप्सिया मतलब डिस्टॉर्शन ऑफ, मतलब कि डिस्टॉर्शन या change in shape and size of image. OCT में क्या देखोगे, loss of foveal depression, foveal depression जो आ जाता था OCT में वो नहीं होगा। Cystic spaces in OPL in chronic cases, तो आउटर प्लेक्सीफॉर्म लेयर में सिस्टिक स्पेसेस देखो क्रॉनिक केसेस में, एफएफए में लगा दोगे तो पैटर्न ऑफ लीकेज और pooling of dye flower petal appearance या पेटलॉइड अपीयरेंस देखोगे in seen in the cases of cystoid macular edema. और वहीं टोबैको या टोबैको स्टैक अपीयरेंस देखोगे वहाँ पे अपने सीएसआर के केस में, ठीक है ना। ट्रीटमेंट क्या है कि steroid are the mainstay, यहाँ पे स्टेरॉयड जो होते हैं मेन स्टे होते हैं। और स्टेजेस इसकी कुछ देख लो पैथोलॉजी के बारे में, तो रिवर्सिबल स्टेज तब तक होगी जब तक वो इंट्रासेल्यूलर एक्यूमुलेशन ऑफ फ्लूइड कर रहा है, ठीक है। शोज जब तक इंट्रा सेल्यूलर फ्लूइड का एक्यूमुलेशन कर रहा है, producing cystoid areas and swelling of Muller cells, ठीक है ना। तो इंट्रासेल्यूलर एक्यूमुलेशन ऑफ फ्लूइड जब तक है प्रोड्यूसिंग सिस्टॉइड एरिया और स्वेलिंग ऑफ म्यूलर सेल्स, तो उसको तब तक कहेंगे मतलब कि रिवर्सिबल स्टेज। अब यही अगर फ्लूइड जो है ये सेल मेम्ब्रेन के थ्रू ब्रेक थ्रू किया and accumulate in extra cellular और ये एक्स्ट्रा सेलुलर चला गया, तो उसी को क्या कह देंगे हम लोग, इरिवर्सिबल स्टेज, ठीक है ना। ये अगर फ्लूइड सेल मेम्ब्रेन को मतलब कि ब्रेक कर गया तो और एक्यूमुलेट हो गया एक्स्ट्रा सेलुलर, तो इसी को क्या कह लेंगे, इरिवर्सिबल स्टेज, राइट। तो ये रही कुछ बात आपकी सिस्टॉइड मेडिकल मैकुलर एडिमा की। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।